आज में लेकर आई हूँ थ्री यूनिक गार्टर इरिया डेकोरेशन डाइस जो बहुत ही इनेपस्पेंसिव हैं और बहुत शॉर्ड स्पैन आफ टाइम में आसानी से बनकर त्यार हो जाते हैं तो सबसे पहले मैं बना रही हूँ यह बर्ट फीडर चलिए इसको बनाते हैं रहे हैं én जह सेल कड़ों आरे हैं। जने में बनानी मेरा और करेंस बुड़ों चैड़िया के बना चाहिए और बहुत आसानी से इसको चुडिया का शेप दे दीजे अपनी इस बर्ड को एक 3D एफेक्ट देने के लिए मैं इसके पंक अलग से लगाऊंगी तो उसके लिए मैं सेरेमिक के डू को बेल के एक चप्टा सा पीस तियार कर लूँगी और उससे में एक नाइफ की हैल्प से इसके पंक का शेप दे दूगी यहां मैंने दो पंक तियार कर लिये हैं और फैवी कोल या किसी भी अच्छी ग्रू की हैल्प से हम इसको यहां पर साइड से दोनों साइड से चिपका लेंगे और थोड़ा सा पानी लगाके हम इसको एक बैटर शेप में ले आएंगे तो यह हमने इसी तरीके से दो बर्ट्स और बना कर त्यार कर ली अभी हम इनमे कलर फिल करेंगे यहां मैं इसमें स्काइ ब्लू कलर अपलाई कर रहे हूँ इसके पंकों में मैं कोई दूसरा कलर लगाऊंगी और इसकी बीक को रैड रखूँगी कंट्रास कलर्स का यूज करते हुए आप इनमे कलर्स फिल करें यह बहुत अच्छे से निकल कर आते हैं मैं यहां फैब्री कलर्स का यूज कर रहे हूँ आप चाहें तो एक्रिली कलर्स भी यूज कर सकते हैं वो भी बहुत अच्छे से निकल कर आते हैं यहां मैं अपनी ट्वीटी बर्ड्स को थोड़ा और सुन्दर बनाने के लिए इनके पंखों में थोड़ी सी डिटेलिंग कर रही हूं प्रेंट्स मेरे पास में यह टेरा कोटा की प्लेट रखी हूई थी इसी को मैं यूज़ कर रही हूँ आप इसे कुमार के हां से ले सकते हैं और अगर आप चाहें तो कार्ट बोर्ड पीस का भी यूज़ कर सकते हैं सबसे पहले मैं इसके उपर बेस कोट के लिए एक्रिलिक बाइट पेंट लगा रही हूँ और मैंने यहां पर इसमें थ्री होल्स बना लिये हैं अब इसके साइड में यल्लो कलर से पेंट करूँगी पूरा एक बॉर्डर के जैसा एक थिक बॉर्डर मैं यहां पर पना रही हूँ और सेंटर के एरिया को पेंट करने के लिए मैंने यहां पर ग्रीन कलर का यूज़ किया है प्रेंट्स मेरे पास यह मिट्टी का दिया था इसको मैंने रैट कलर से पेंट कर लिया है और इसको मैं इस प्लेट के सेंटर में पेस्ट करूँगी इसको चिपकाने के लिए मैं यहां सेरेमिक डो का ही यूज़ कर रही हूँ क्योंकि यह बहुत डूरेबल रहता है आप ग्लू गन से भी इसको चिपका सकते हैं या किसी अच्छी फैवी बॉंड से भी आप इसको चिपका सकते हैं अब बारी आती है हमारी बर्ड को चिपकाने की और इनको इसमें पेस्ट करने के लिए फिर वही मैं सेम मेथड यूज़ कर रही हूँ सरेमिक डो से ही मैं इन बर्ड को च्वीटी बर्ड को इस प्लेट पे चिपकाऊंगी इस तरह से हमें तीनों बर्ड को इसमें लगा देना है यहां मैं बाटर बना रही हूँ और बाटर बनाने के लिए मैंने ब्लैक एक्रलिक पेंट का यूज़ किया है फ्रेंड्स मैंने पहले से ही सेरेमिक डो से कुछ बीट्स बनाके रख लिये थे और उनको मैंने ब्लैक कलर से पेंट कर लिया था अब ही मैं सुतली से सुतली में उन मूतियों को डाल कर तीनों ही जो मैंने होल बनाए हैं उनसे इस सुतलियों को डिकाल कर बांध लूँगी जिससे कि हम अपने इस बर्ट फीडर को हैंग कर सकें And now it is ready And now for the second DIY मैं बनाने जा रही हूँ लॉट पुद्धा की एक पेंटिंग और इसको बनाने के लिए मैंने लिया है ये प्लाइबोर का पीस कि मेरे घर में इस पेर में पड़ा हुआ था आपके पास अगर प्लाइबोर का पीस नहीं है तो आप कार्ट पोड का पीस भी उस कर सकते हैं सबसे पहले मैंने इसके उपर वाइट एक्रिलिक पेंट से बेस कोट किया है और अभी मैं यहाँ पर बुद्धा का साधना करता हुआ पेस रेंडम्री ड्रॉ कर रही हूँ फ्रेंड्स बुद्धा का स्केश बनाना बहुत ही इजी होता है और अगर आप गुगल सहर्च करेंगे तो आपको बुद्धा के फिगर्स बनाने के और भी बहुत इजी मेथेट्स मिल जाएंगे और आप मैं करूंगी इसको पेंट पेंट करने के लिए मैंने ब्लू कलर में वाइट कलर को मिला कर थोड़ा सा लाइट ब्लू का शेट बनाया है और इससे मैं इस गुद्धा के फिज को पूरा ही पेंट करूंगी उसके बाद में वाइट कलर से मैं थोड़ा सा आइस, नोज और लिप्स को हाइलाइट कर रही हूँ देखें फ्रेंट्स मैं बिल्कुल भी ट्रेंट पेंटर नहीं हूँ बट फिर भी मैं किसी भी चीज को पूरे कॉन्फिडेंस के साथ बनाती हूँ और अपने घर को डेकोरेट करती हूँ अगर आप मेरी पेंटिंग्स को माइडूटली अब्जर्व करेंगे तो आपको इसमें बहुत सारी कमियां दिखाई पड़ेंगी बट जो मेरा परपर्स है डेकोरेट करने का मेरे घर को वो मेरा सॉल्व हो जाता है क्योंकि मैं जब किसी भी चीज को बना कर अपने घर में लगाती हूँ न तो डेफिनिटली बहुत सुन्दर लगती है बिकॉस मैंने कहीं पड़ा था कि लेक ओफ कॉंफिदेंस इस बिगेस्ट प्रॉब्लम ऑफ अन आर्टिस्ट तो आप अगर नॉन प्रिंटर हैं फिर भी आप पूरे कॉंफिदेंस के साथ जो भी आप पेंट करके अपने घर में लगाना चाहते हैं आप लगाईए बिकॉ फ्रेंट्स आइस नोज लिप्स को हाइलाइट करने के लिए मैंने यहां पर टाक ब्लू कलर का यूज़ किया है फ्रेंट्स लॉर्ड बुद्धा का कोई फिगर हो या कोई पेंटिंग हो वो बहुत ही रिलीफ गिविंग होता है आप लॉर्ड बुद्धा को अपने घर के किसी भी कोने में रखिए और चलते फिरते आप उसे देखिए वो बहुत ही relief giving होता है उसको देख के एक बहुत ही peaceful feeling आती है और garden decoration तो बिना लौड बुद्धा के incomplete ही लगता है किसी नहीं नहीं को濃़ मुदद हो बुद्भ से लिक से मुदद़ करी सुमें किसी धनज आती हम Randomphone किसी किसी को वो बुद़द अजा है किसी वो शआए कि अपाईर अ हैं कि अचल एड़ ब एा कि एव शजटिव хлु के अचल और सुटूप यहां मैं पुद्दा के शोल्डर को बना रहे हूँ और इसके उपर भी में सेम लाइट ब्लू कलर अप्लाई करूँगी इनके वस्तर को बनाने के लिए मैंने औरेंज कलर से इनके एक शोल्डर से इनका गमच्छा बनाया है यहां जो हमारा यह वाइट बैग्ग्राउंड है इसको मैं डार्क ग्रीन कलर से पेंट कर दूँगी और यहां इनके नेक के सेंटर में मैं एक लोटस का फ्लार पेंट कर रही हूं अलार पेंट कर दोस्तिक कर दोस्तिक ईकप़िए आपस्टिक कर दोस्तिक ईका लोटस्तिक जो हमारा ये प्लेन ग्रीन बैक्राउंड था इसके उपर मैंने यल्लो कलर से लीव्स बनाई है और उनके उपर डाक प्रीम कलर से डीटेलिंग करी है और अब आपुद्रा इस कम्प्रीट थर्ड डियाईवाई के लिए मैं एक बैल बना रही हूँ और इसको बनाने के लिए मैं यहाँ पर यह प्लैंटर का यूज कर रही हूँ इसके उपर में वाइट एक्रिलिक पेंट से बीस खोड कर रही हूँ आप चाहें तो कोई भी जो मिठाई के आजकल अस्तरे के प्रास्टिक के डिब्बे आते हैं आप उनी भी यूज कर सकते हैं अभी हमें यह सेरेमिक डो से एक बड़े साइस का बीट बना लेना है जैसे कि मैं यहाँ बना रही हूँ और उसको रेस्ट करने के लिए सूखने के लिए मैं साइड में रख दोगी अभी हमारा यह बेट सूख चुका है तो अब मैं इसके उपर ब्लैक एक्रिलिक पेंट से पेंट कर रही हूँ पेंट करने के बाद हम इसे भी सूखने के लिए छोड़ेंगे इसाज रही हूँ अबी जो हमने यह बॉक्स को बाइट कलर से पेंट करके रख था यह खौग गया है अब हम इसके उपर क्लर लगाएंगे यहां मैं औरेंज कलर से उपर एक स्ट्राइप के जैसे पेंट कर रही हूँ और इस बॉक्स में हमें डिफरेंट डिफरेंट कलर्स की स्राइप ही बनानी है और अभी यहां पर मैं कुछ डिटेलिंग कर रही हूँ बहुत सिंपिल डिजाइन मैं यहां बना रही हूँ जो बच्चे भी आसानी से बना सकते हैं और हमारी यह बैल इस इस डिजाइन से ही बहुत सुन्दर लगने वाली है बस मैं यहां पर डॉट्स रख रही हूँ और यहां पर मैं कुछ slanting lines paint कर रही हूँ और इसी तरीके से हमें alternative dots and slanting lines dots and slanting lines बनाते जाना है नौट जसी गाईज यह अभी से ही कितना सुन्दर लगने लगा है अभी मैं इसके उपर एक clear varnish का एक coat लगा दूँगी और इसके बाद जो हमने यह बड़ा सा एक beat बनाया था इसको मैं एक सुतली में या किसी पतली रसी में डालकर knot लगा लूँगी और अब मैं अपने इस bell के अंदर से इसको एक hole करके और इसके अंदर से इसको पिरो दूँगी and now it is complete and here is the final view अबस्क्राइब कर दो एक लगा है कि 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 क । झाल झाल